Hello dear students, newtonlawofmotion NEET और JEE के लिए एक question. A force F is applied horizontally on mass m1 as shown figure. Find the contact force between m1 and m2. M1 m2 के बिटवीन जो contact force है, that means normal force of जो है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखो पहले हम क्या करें, इसको पूरा एक सिस्टम मान लें, इस पूरे को हम एक सिस्टम मान लें। जैसे ये मास m1 है और ये मास m2 है, और इस पर एक फोर्स लगा रहे हैं इधर की तरफ ऐसे। तो इस पूरे को एक सिस्टम मान के इसमें एक्जिशन कंसिडर कर लें ए। तो इस जगह पे ले सकते हैं हम net force on whole system. तो ये नेट फोर्स निकालें तो F नेट टोटल मास, जो आपका नेट फोर्स है वो F है, और टोटल मास लिख दो net force is equal to पूरे सिस्टम को एक, एक सिस्टम माने ना, पूरी बॉडी को पूरा एक बॉडी मान लो, पूरी एक बॉडी मान लेंगे तो टोटल मास हो जाएगा m one plus m two और ये acceleration A is equal to F. जब पूरा सिस्टम मानते हैं तो इंटरनल फोर्सेस को शो नहीं करते हैं। इंटरनल फोर्सेस मतलब जैसे एम वन एम टू के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन लगेगा, एम वन एम टू पे लगाएगा, एम टू एम वन पे लगाएगा, इस फोर्स को हम कंसिडर नहीं करते जब भी हम सिस्टम मानेंगे तब, ठीक है ना। केवल एक्सटर्नल फोर्स जो बाहर से लग रहा हो एम वन एम टू पर, बॉडी का हिस्सा ना हो, जैसे F, तो ये सिस्टम पर लगने वाला नेट फोर्स है F। तो यहाँ से ए निकले आता है F upon M one plus M two, देखो ये एक्सेलरेशन निकले आया। अब इन सबके एफ बी डी बना लो, इन सबके एफ बी डी बना लो। Second case, second step, step number one तो ये हो गया। स्टेप टू की एफ बी डी बना लो, है ना। तो F B D of M one, अगर हम एम वन का एफ बी डी बनाएं तो एम वन पर लगने वाले सारे फोर्स को दिखा दो। तो देखो एक एम वन पर तो ये फोर्स लग ही रहा है एक्सटर्नल F, और जानते हो ये आ, क्या करूं, पहले एक डायग्राम और बना दूं यहाँ जिससे क्लियरिटी आ जाएगी उसमें पूरे में। ये देखो ये एम वन और ये एम टू, ये ब्लॉक ए, ये ब्लॉक बी। देखो ए अगर इसको हम ऐसे फोर्स लगा रहे हैं F, तो ए बी को किधर कंप्रेस करेगा, दबाएगा। ए बी को किधर कंप्रेस करेगा, राइट हैंड साइड में। That means ये लग रहा है बी पर और लगाया ए ने, और बी ए को कंप्रेस करेगा इधर की तरफ, क्योंकि नॉर्मल रिएक्शन जो होता है वो कंप्रेसिव फोर्स होता है। तो ये ए पर लग रहा है और लगाया बी ने है। तो एक तो ये contact force हो गए, और इसमें अब एफ बी डी बनाऊं, जैसे ए का बनाऊं तो एक तो ये लग रहा है इधर से इस पे ये वाला, और इसको यहाँ ये इक्वल होंगे, equal and opposite N A B और N B A is equal to N magnitude में, ये मैग्नीट्यूड में इक्वल होंगे क्योंकि एक्शन एक्शन पेयर है। तो इस पर इधर की तरफ मैंने एन लेट किया है ऐसे, और एक इस पर अर्थ लगाएगी, अर्थ इस ब्लॉक को खींचेगी, इसका मास m1 है इसीलिए ब्लॉक को अर्थ खींच रही है m1 mass, m1 g से। और एक ये सरफेस जो है ना नीचे वाला, ये इस पर ये ब्लॉक m1 surface को नीचे दबाएगा और ये ब्लॉक सरफेस ब्लॉक को ऊपर दबाएगा, ब्लॉक सरफेस को नीचे दबाएगा और सरफेस ब्लॉक को ऊपर दबाएगा, इसीलिए इसका ये नॉर्मल रिएक्शन होगा एक ए। इसे मैं आर वन मान लेता हूँ, this is a normal force, ठीक। और हमें ये वाले फोर्स कैलकुलेट करने हैं ये। तो अब चेक करो, इसमें एक्सेलरेशन इधर की तरफ है ए और इसमें एक्सेलरेशन इधर की तरफ है, तो इस पर पूरा सिस्टम पर नेट फोर्स निकालें तो देखो ये एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे क्योंकि एक ही बॉडी पर लग रहे हैं और इधर बॉडी पर नेट फोर्स जीरो है, वर्टिकल डायरेक्शन में नेट फोर्स जीरो है, इसलिए एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे। तो इसीलिए that is R one is equal to तो कितना होगा M one G, R one तो एम वन जी होगा और R one M one G होगा, लेकिन ये ब्लॉक इधर मूव कर रहा है इसलिए net force on block, block M one is equal to इधर मूव कर रहा है इसलिए F minus N, net force M one A बराबर एफ माइनस एन। अब हमें एन ही निकालना है तो एम वन ए की वैल्यू पुट कर सकते हैं हम ये वाली F upon M one plus M two is equal to F minus N, तो N is equal to F minus M one F over M one plus M two, और यहाँ से आप एफ कॉमन ले सकते हो और नीचे से M one plus M two L C M, तो M one plus M two minus M one, M one से M one cancel, that means F two F M one plus M two. ये देखो नॉर्मल रिएक्शन निकल आया। ये और इजी हो जाता अगर हम एम टू पर एम टू का एफ बी डी बनाते, अगर हम एम टू का एफ बी डी बनाते ना तो उस पर एक ही नेट फोर्स लग रहा होता एन, बाकी के सब कैंसिल हो जाते, तो एन इज इक्वल टू सीधा एम टू ए और सीधा डायरेक्ट हो जाता एम टू ए और ए की वैल्यू ये पुट कर दी तो यही आंसर आ जाता M two F upon M one plus M two, ठीक है ना, अगर हम एम टू पर करते तो। ठीक, पढ़ते रहिए और खुश रहिए।